हाँ भाई नमस्कार। तो आज फिर हम सुपर जंबो में एक और कॉन्सेप्ट सीखेंगे, ठीक है। आज का कॉन्सेप्ट क्या है? Number of reaction in which major product is optically active. यानी आपको बताना है कि जो मेजर प्रोडक्ट है क्या वो ऑप्टिकली एक्टिव है। यानी अगर प्रोडक्ट दो, ऑप्टिकली एक्टिव का मतलब क्या है? Which rotate plane polarised light. अगर हो सकता है एक प्रोडक्ट बन रहा हो तो हमको एक की एक्टिविटी देखनी पड़ेगी, अगर दो बन रहा हो तो हमको दो की देखनी पड़ेगी, है ना। तो एक्टिविटी पूछा है, कायरलिटी नहीं पूछा है, ऑप्टिकल एक्टिविटी। यानी जो पीपीएल प्लेन पोलराइज्ड लाइट को रोटेट करेगा वो ऑप्टिकली एक्टिव है, और जो रोटेट नहीं करेगा वो ऑप्टिकली इनएक्टिव है। गॉट इट? ठीक है, चलो अब स्टार्ट करें इसको। इसमें हम प-, सबसे पहले में क्या होगा, ये एस एच का यहां अटैक होके एस एन टू, यानी इसकी जगह पे एस एच आ गया। अब हमें कितने, ये बना प्रोडक्ट, कितने प्रोडक्ट बने, एक प्रोडक्ट बना, ठीक है। अब वो जो प्रोडक्ट बना उसमें ये कायरल सेंटर रहेगा ना, ये वाला कायरल सेंटर तो रहेगा, कोई सिमेट्री नहीं आएगी। यानी ये जो सिंगल प्रोडक्ट बना ये कैसा प्रोडक्ट बना, it is a chiral product. और ये कैसा बनेगा हमारा, ऑप्टिकली ये बनेगा एक्टिव, सिंगल बनेगा और ऑप्टिकल एक्टिव बनेगा। गॉट इट? आगे बढ़ते हैं, चलो। अल्कोहलिक क्यूएच यानी स्ट्रॉन्ग बेस है, ये तो रिएक्ट ही नहीं करेगा ना, नो ई टू रिएक्शन। तो इसका मतलब हो गया कि यहां हम कायरलिटी और एक्टिविटी का डिस्कशन नहीं करेंगे, ऑप्टिकल एक्टिविटी का। इसमें अगर हम H प्लस हीट करते हैं तो क्या होगा, डिहाइड्रेशन। तो इस OH के साथ यहां से H निकाल देंगे ना हम लोग, तो हमारे पास ये एल्किन बनेगा, ये वैलेंसी वेज में आएगी, NO2 veg में आएगा और मिथाइल कहाँ आएगा, डैश में, ये आएगा ना हमारे पास। अब बताओ कि इसमें कोई सिमेट्री वगैरह कुछ भी नहीं है, यानी ये एक सिंगल प्रोडक्ट बना कायरल, और ये कैसा बना हमारा optically active. Yes, it is optically active. Next, ये कौन सा ओजोनलिसिस हो रहा है, रिडक्टिव। तो यहां से ये रिडक्टिव ओजोनलिसिस होने के बाद ये बन जाएगा एल्डिहाइड, एल्डिहाइड, ये वेज वेज है ना, और ये आएगा प्लेन ऑफ सिमेट्री। तो ये प्लेन ऑफ सिमेट्री आ गया, दोनों तरफ एल्डिहाइड आ गया, मतलब ये आ गया ऑप्टिकली इनएक्टिव। फिफ्थ बताओ, इसका ओजोनलिसिस करेंगे जिंक में, रिडक्टिव ओजोनलिसिस हुआ ना इसका, तो ये बन गया एल्डिहाइड, ये वेज, एल्डिहाइड और ये वेज। इसमें देखो कोई सिमेट्री वगैरह नहीं है, यानी ये कायरल है और ये ऑप्टिकली एक्टिव भी है।
ठीक है, इसमें हम रिडक्टिव ओजोनलिसिस कौन सा कर रहे हैं, रिडक्टिव, तो इसका ओजोनलिसिस कर दो आप। तो क्या क्या बना हमारे पास, कितने प्रोडक्ट बने, दो बने, है ना। ये एल्डिहाइड बन जाएगा, ये भी एल्डिहाइड बन जाएगा। इस बार नंबर ऑफ प्रोडक्ट दो हैं, लेकिन ये जो दोनों है ना, ये एक दूसरे की क्या है, मिरर इमेजेस, मिरर इमेज है। तो मिरर इमेज मतलब ये क्या बनाएँगे, रेसिमिक मिक्सचर। और रेसिमिक कैसा होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव। Got it. चलो इसमें बताओ, इसमें तो ओजोनलिसिस करेंगे तो ये C H O C H O बनेगा ना, वैसे ही ऑप्टिकली इनएक्टिव बनेगा। सिक्स्थ में आ जाओ, ये कौन सी रिएक्शन हो रही है सिक्स्थ में, सॉरी एट्थ में। एट्थ वाली रिएक्शन का नाम क्या है, हॉफमैन ब्रोमाइड। इसमें ये एमाइड किसमें कन्वर्ट हो जाता है, एमीन में। और ये बाइफिनाइल में क्या होगा, जब ये बल्कि ग्रुप होंगे तो स्टेरिक क्राउडिंग होगा, तो ये दोनों रिंग कैसे रहती हैं, एक दूसरे के परपेंडिकुलर, ऐसे रहेगी ना, एक दूसरे के परपेंडिकुलर रहेगी, ठीक है ना। तो पहले हम देखते हैं प्रोडक्ट क्या बनेगा। प्रोडक्ट में जो एमाइड है उसका बनेगा एमीन, ये टर्सी ब्यूटाइल, आइसोप्रोपाइल, प्रोपाइल और एन, है ना, एक दो तीन, ठीक है। अब ये सब स्टेरिक क्राउडिंग कर रहे हैं, तो इसमें क्या रहेगा, two ring are perpendicular to each other, ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, तो ये कैसा रहेगा बताओ, ऑप्टिकली एक्टिव एंड कायरल। पहले भी एक्टिव था, बाद में भी एक्टिव रहेगा, पहले भी कायरल था, बाद में भी कायरल रहेगा। एच एन ओ टू में क्या होता है, मैंने आपको एक Suprjumbotest में बताया था, एच एन ओ टू में क्या होता है, एन एच टू की जगह पे ओ एच आ जाएगा, कार्बोकैटायन बनेगा एन एच टू की जगह पे ओ एच। तो दो पॉसिबिलिटी है, एक बार ओ एच वेज में आएगा और एक बार ओ एच डैश में आएगा। तो बताओ इन दोनों में क्या रिलेशन है। ये सिस ट्रांस मतलब ये है डायस्टीरियोमर, इसका मतलब ये क्या है, ऑप्टिकली एक्टिव मिक्सचर। टेंथ में इसमें एन एच टू, अच्छा ये अभी भी एक्टिव है और कायरल है, ये कायरल सेंटर है ना, लेकिन ये रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, रिएक्शन यहां से हो रही है। तो ये बनेगा वेज और यह एन एच टू की जगह पर आएगा ओ एच। पहले भी कायरल था और बाद में भी कायरल बन जाएगा। Got it.
इसमें क्या करेंगे बताओ? इसमें पहले रिग्नार्ड, ये अभी कायरल है, पहले रिग्नार्ड का करो अटैक, एन एच फोर से ओ एच, फिर डिहाइड्रेशन करेंगे तो मिथाइल शिफ्ट होगा, है ना। रिग्नार्ड का अटैक किया, फिर डिहाइड्रेशन से मिथाइल शिफ्ट हुआ, ये प्रोडक्ट बना। समझ गए कैसे बना? पहले रिग्नार्ड ने अटैक किया तो यहाँ ओ एच और मिथाइल लग गए, फिर एच टू एस ओ फोर से कैटायन बना और मिथाइल शिफ्ट, ये वाला प्रोडक्ट बन जाएगा। तो पहले भी कायरल था, बाद में भी कायरल है। Yes it is optically active. O A का मतलब क्या? ऑप्टिकली एक्टिव। ये कायरल सेंटर तो है ही ना उसमें। एल एच क्या है? रिड्यूसिंग एजेंट। तो पहले इसका हाइड्राइड अटैक करके रिडक्शन करेगा ना, तो यहाँ एल्डिहाइड बनेगा, आगे अल्कोहल बन जाएगा। तो इस कार्बन के बाद एक कार्बन और फिर बनेगा ओ एच, एक कार्बन, एक कार्बन, फिर बनेगा ओ एच, और ये वैलेंसी आएगी वेज। अब दोनों तरफ लाइक ग्रुप बन गए, तो ये कैसा बन गया हमारा अकायरल एंड ऑप्टिकली इनएक्टिव। इसमें रिग्नार्ड डालोगे ना एक्सेस में, रिग्नार्ड अटैक किया कीटोन, फिर रिग्नार्ड अटैक किया अल्कोहल, तो क्या बना इसमें? इसमें बना ओ एच मिथाइल मिथाइल, फिर ये वैलेंसी आई दिस दिस ओ एच और मिथाइल। ये दोनों तरफ जो हैं ये हमारे डिफरेंट ग्रुप हैं, यानी ये कायरल सेंटर है, यानी ये है ऑप्टिकली एक्टिव। 14 में बताओ, इसको करेंगे हम डिहाइड्रेट, तो ये लैक्टोन बन जाएगा ना हमारा। इसको डिहाइड्रेट करेंगे ना, ऐसे वाटर निकाला हमने, वाटर निकलने के बाद ये बनेगा लैक्टोन, ठीक है ना। ये मैं ये सोच रहा हूं कि इसको वेज में रखेंगे, यहाँ पे डैश में रखेंगे। वो इधर ने अटैक किया, हाँ तो ये डैश में आना चाहिए इसे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ये कायरल सेंटर तो रिएक्शन में इन्वॉल्व नहीं हुआ ना, ये तो फिक्स है। तो पहले भी कायरल था और बाद में भी कैसा होगा, ये कायरल होगा। ए सी टू क्या बता बताओ, एसिटिक एनहाइड्राइड, इसका ऐसे नहीं होके ये निकल गया, दिस प्लस एसिटिक एसिड, इसमें भी ऐसे नहीं होगा, इसमें भी ऐसे नहीं होगा, तो ये बनेगा सी ओ सी एस थ्री, इसमें देखो पहले भी कायरल सेंटर था, बाद में भी कायरल सेंटर थी। Yes it is optically active. इसमें तो ये सिमेट्री आ रही है ऐसे, यानी ये कैसा है, optically inactive. O means optically inactive. ये प्लेन ऑफ सिमेट्री है, POS means plane of symmetry. और इसमें एसिटिक एसिड के कितने मोल बनेंगे, दो mole. What is the type of mechanism, S N E. 17 बताओ, इसमें एच बी आर डालेंगे तो वाटर निकल के ये कार्बोकैटायन बनेगा ना पहले, फिर बी आर माइनस का attack above the plane and B R minus का attack below the plane. Above and below the plane मतलब ये वेज आएगा, ये डैश आएगा, सिस ट्रांस तो नहीं बनेगा ना, लाइक ग्रुप है, तो ये क्या बने, रेसिमिक। रेसिमिक कैसा होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव। 18 में क्या होगा, पीबीआर थ्री में क्या होता है, इन्वर्जन। कितने प्रोडक्ट बनेंगे, एक, यानी वेज का बन जाएगा हमारा dash. Single product optically active. 19 बताओ, खाली इथेनोलिसिस हो रहा है ना, इथेनोलिसिस मतलब कौन सा मैकेनिज्म होगा, ओनली इथेनोलिसिस मतलब एस एन वन। अगर हीटिंग होता तो ई वन होता। तो पहले यहाँ कैटायन बनेगा, फिर रीअरेंजमेंट तो होगा नहीं, एक ही अल्फा हाइड्रोजन है, फोर, यहाँ कैटायन के फोर अल्फा है, तो कोई स्टेबिलिटी बढ़ नहीं रही है, तो एक बार अबव द प्लेन अटैक, एक बार बिलो द प्लेन अटैक, तो इनको क्या बोलेंगे, डायस्टीरियोमर्स। और कैसा बन जाएगा ये, ऑप्टिकली एक्टिव मिक्सचर। चलो खत्म हो गए, ठीक है। तो आज मैंने आपको ऑप्टिकल एक्टिविटी के बारे में समझाया। ऑप्टिकल एक्टिविटी में क्या, अगर एक बन रहा हो तो वो कायरल एक्टिव हो सकता है, लेकिन अगर दो बन रहे हो तो अगर वो दोनों कायरल हैं और एक दूसरे की मिरर इमेज है तो वो क्या बन सकते हैं, ऑप्टिकली इनएक्टिव रेसिमिक मिक्सचर बन सकता है। तो एक्टिविटी ऑफ प्रोडक्ट जब पूछे ना तो हमको देखना पड़ेगा कितने प्रोडक्ट बन रहे हैं, ठीक है ना। अगर दो बन रहे हैं रेसमिक बन रहे हैं तो इनएक्टिव, दो बन रहे हैं डायस्टीमर बन रहे हैं, डायस्टीमर में डिपेंड करेगा, सिस ट्रांस बन रहे हैं तो इनएक्टिव, अगर कायरल सेंटर के साथ बन रहे हैं तो एक्टिव। मतलब हमें डेफिनेशन ध्यान रखनी है कि which rotate plane polarised light, ठीक है।
तो ये कॉन्सेप्ट हमारा बहुत अच्छा हो गया। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद। और वीडियो शेयर जरूर करना है, लाइक जरूर करना है, और काफ़ी अच्छा रिस्पांस आप लोगों से मिल रहा है तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है पढ़ाने में। Thank you very much. Thank you सभी सब्सक्राइबर को, और thank you मेरे सभी जो व्यू करते हैं उनको, और सभी जो यूट्यूब से जुड़े हैं उन सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।